नमस्कार दोस्तों, welcome to swing trade. इस वीडियो में हम बात करेंगे bhansali engineering polymer limited company के बारे में। इस कंपनी में अभी के टाइम पे हमें बाय करके चलना चाहिए या तो फिर अवॉइड करना चाहिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। उस बेस पे आप उस स्टॉक को एनालाइज कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद में और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, काफ़ी सारा फ्रेंड्स अभी Stock Market में न्यूली एंटर किए हैं तो उनका मन में काफ़ी सारा डाउट है, एक अच्छा सा स्टॉक को भी वो लॉस में सेल कर देते हैं। उनके लिए अगर कुछ डाउट है तो आप मेरे को व्हाट्सअप में ज़रूर जुड़ सकते हैं। आपका कुछ भी अगर डाउट है तो आप व्हाट्सअप में मुझे मैसेज कर सकते हैं फ्रेंड्स, ज़रूर आपको एक सोल्यूशन मिल जाएगा फ्रेंड्स अगर आप Stock Market में न्यूली एंटर किए हैं तो फ्रेंड्स। दूसरा एक पॉइंट है, काफ़ी सारे फ्रेंड्स का ये भी सवाल है कि अभी Stock Market में जिस हिसाब से करेक्शन चल रहा है, काफ़ी सारा स्टॉक है जो कि बढ़िया अट्रैक्शन वैल्यूएशन पे मिल रहा है, उसको लेना चाहिए या तो फिर नहीं लेना चाहिए। और आपका Stock Market में आप जो स्टॉक बताते हैं उसमें कुछ प्रॉफिट मिलता है कि नहीं मिलता है, अगर ऐसा आपको डाउट है फ्रेंड्स आप जाके एक बार इसको बैक टेस्ट कर सकते हैं। मेरा बहुत सारा वीडियो है, मैंने वहाँ पे काफ़ी सारा स्टॉक का जो एनालिसिस करके बताया हूँ और हमने ये सब स्टॉक में प्रॉफिट गेन भी किया है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एमसीएक्स में हमने बाय किया था, हमारा ग्रुप में जो भी सारे मेंबर है उन्होंने बाय किया था और यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग एक बार कर, मतलब हम लोग एक बार प्रॉफिट बुकिंग भी कर चुके हैं एमसीएक्स में। अगर आप बात करेंगे यहाँ पे हम लोग ने बाय किया था, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी की है। उसके बाद में और एक बार ये अपॉर्चुनिटी दे रहा है तो ये अपॉर्चुनिटी को अभी लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, उसके बारे में अगर आपको कुछ सवाल है आप व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए, जो कि पर्सनल मैं आपसे आपके साथ में बात कर सकता हूँ फ्रेंड्स। और एक बात है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे प्रॉफिट क्यों नहीं मिलता है Stock Market में? सही टाइम से अगर कोई भी स्टॉक को हम बाय करते हैं और उसका टारगेट प्राइस तक होल्ड करते हैं तो फिर हम प्रॉफिट जरूर हम गेन कर सकते हैं। यहाँ पे भारत रसायन के बारे में देखिए, यहाँ पे मैंने वीडियो बना के बताया था, उस टाइम पे चिल्ला चिल्ला के सबको बोल रहा था, जिन्होंने लिए होंगे तो उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग किया होगा। मेरे साथ में जो भी जुड़े हुए हैं तो पर्सनली मेरे साथ में उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग किया है। तो अभी और काफ़ी सारा स्टॉक अभी भी अभी बहुत सारा अपॉर्चुनिटी में अवेलेबल है, तो कौन सा स्टॉक को लेना चाहिए, तो उसके लिए आप थोड़ा सा यहाँ पे काफ़ी सारा एनालिसिस किया हुआ है, तो उसी बेसिस पे आप स्टडी करके भी अपना पोर्टफोलियो में जरूर एक बार अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के ले सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। एक बार चलिए बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक के बारे में। आज जो बात करेंगे यहाँ पे Bhansali engineering and polymer limited company के बारे में। इस कंपनी में क्यों गिरावट हो रहा है और इस स्टॉक में टारगेट क्या आ सकता है, अस्सी तक क्या आ सकता है ये स्टॉक, या तो फिर ऑल टाइम हाई अचीव कर सकता है, इस वीडियो में हम बात करेंगे आखिर में। फ्रेंड्स अगर एक कंपनी के बारे में बात करेंगे, 2200 करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक का पी का अगर बात करेंगे अभी 5.18 पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। स्टॉक का आरओसी देखिए अभी 86 आरओसी है। अगर प्रमोटर प्लेजिंग की बात करेंगे जीरो है, प्रमोटर होल्डिंग की बात करेंगे तो 56% का होल्डिंग प्रमोटर के पास में एक स्मॉल कैप स्टॉक है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे बुक वैल्यू के बारे में, 52 का बुक वैल्यू है। स्टॉक का अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 137 का। और स्टॉक का अगर ऑल टाइम हाई का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 224 ऑल टाइम हाई है। तो ये स्टॉक में डिविडेंड यील्ड भी 1.46% है। और डेट टू इक्विटी रेशियो देखिए, ये एक सबसे बेहतरीन चीज है जो कि ये डेट फ्री कंपनी है, ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है।
अगर इस कंपनी में अगर हम इसका रिजल्ट देखेंगे, कंपनी का भागने का पीछे का रीजन क्या है कंपनी का, अगर हम यहाँ पे देखते हैं सेल्स अभी 342 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बारे में बात करेंगे और ईयर ऑन ईयर के बारे में बात करेंगे, स्टॉक में सेल्स में बिल्कुल डिक्लाइन नजर आ रहा है, जो कि 411 करोड़ का यहाँ पे सेल्स था, अभी 342 करोड़ का सेल्स देखने को मिल रहा है। सेल्स में बहुत बड़ा डिक्लाइन नजर आ रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे। अगर हम यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, नेट प्रॉफिट में भी एक इम्पैक्ट आया है। अगर हम देखेंगे तो अभी का जो नेट प्रॉफिट आया है दिसंबर का क्वार्टर में 76 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। अगर हम ईयर ऑन ईयर के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 136 करोड़ का था, अभी 76 करोड़ का हो चुका है, जो कि ईयर ऑन ईयर में। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 124 करोड़ का था, अभी 76 करोड़ का हो चुका है, जो कि बिल्कुल हमें डिक्लाइन नजर आ रहा है। ठीक है, इस हिसाब से अगर लास्ट चार साल चार महीने का अगर डाटा हम देखते हैं, ये स्टॉक में, ये कंपनी में 440 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि बहुत बढ़िया है। तो इस हिसाब से अगर हम देखते हैं यहाँ पे सेल्स में 1422 करोड़ का सेल्स देखने को मिला था, जो कि बहुत बढ़िया है। लेकिन ये स्टॉक एक थोड़ा सा वोलेटाइल स्टॉक है, इसको भी आपको नज़र में बिल्कुल रखना है। अगर आप देखेंगे स्टॉक का चार्ट पैटर्न अगर देखेंगे, यहाँ पे देखिए स्टॉक यहाँ पे 2016 के बाद में जो बूम आया था, यहाँ पे चौदह मतलब नाइनटीन रुपीज से स्टॉक कहाँ तक जा चुका था एक बार जरूर देखेंगे। यहाँ पे यहाँ पे नाइनटीन रुपीज से लेके 211 तक जा चुका था, मतलब एक साल के अंदर, ठीक है, ये स्टॉक में एक दो साल के अंदर में यहाँ पे बहुत बड़ा सा बूम देखने को मिला था कि टेन टाइम्स से रिटर्न दे चुका था, ठीक है, टेन एक्स रिटर्न दे चुका था। लेकिन उसके बाद में जब यहाँ पे कोरोना आया, उसके बाद में नेट प्रॉफिट में जहाँ पे इम्पैक्ट आया, इसके बाद में अगर आप देखेंगे 2018 के बाद में 2019 में पूरा पूरा इम्पैक्ट नजर आ रहा है, जो कि नेट प्रॉफिट में यहाँ पे डिक्लाइन आया, 47 करोड़ तक आया था। ये आज ए स्मॉल कैप स्टॉक तो बहुत वोलेटाइल रहता है, ठीक है ना। तो इसी हिसाब से स्टॉक में जब फॉल आया तो यहाँ पे फॉल आते आते स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे कोरोना के टाइम पे ये स्टॉक में देखिए यहाँ पे आ चुका था 33 के पास में आ चुका था, मतलब कहाँ तक आ चुका था। इस स्टॉक में एक बहुत बड़ा गिरावट देखने को मिला था। अगर हम परसेंटेज में कैलकुलेशन करेंगे, देखिए स्टॉक किसी हिसाब से रिटर्न दिया है। अगर हम परसेंटेज हिसाब से कैलकुलेशन करेंगे, स्टॉक में ऑल टाइम हाई से लेके जब कोरोना तक का आया था यहाँ पे गिरावट, तो ये स्टॉक में 90 परसेंटेज करेक्शन आ चुका था। सोच रहे हैं ना, तो जो जो जिनको रिस्क ज़्यादा नहीं लेना है तो ये स्टॉक को बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक है और कुछ तो स्मॉल कैप स्टॉक के बहुत वोलाटाइल होते हैं, ठीक है ना। तो कोई भी स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप एक बार उसका पास्ट चार्ट पैटर्न भी देख लीजिए, और कोई भी स्टॉक को बाय करने से पहले अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर पूछ लीजिए, क्योंकि बहुत सारा रिस्क आपको नहीं लेना होता है, तो आप जब रिस्क ले लेते हैं रिटर्न का चक्कर में फिर आप फंस जाते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे अभी का ये चार्ट पैटर्न के हिसाब से हम क्या कर सकते हैं, अभी अगर आज के दिन का अगर हम कारोबार देखेंगे स्टॉक में, आज के दिन में मार्केट में तो गिरावट था। अगर मार्केट की बात करेंगे 1.31% मार्केट में गिरावट था, लेकिन ये स्टॉक में 0.99% का यहाँ पे तेजी देखने को मिला था, जो कि 1.35 पॉइंट का तेजी देखने को मिला था। अगर आज के दिन में कारोबार देखेंगे ये स्टॉक में दो लाख ट्वेंटी टू थाउजेंड का यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ था और डिलीवरी की बात करेंगे तो one lakh eighteen thousand quantity delivery उठाया गया था, जो कि 53% का डिलीवरी था फ्रेंड्स। और अभी अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक में, स्टॉक ऑलरेडी यहाँ पे 200 डे का मूविंग एवरेज को तोड़ चुका है, बिल्कुल एक सपोर्ट को तोड़ के नीचे आ चुका है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे मल्टी टाइम सपोर्ट की अगर बात करेंगे, ये इसका जो मल्टी टाइम सपोर्ट था यहाँ पे था, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक मल्टी टाइम सपोर्ट था इस रेंज पे, तो ये रेंज को भी ब्रेक कर चुका है। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पे काफी सारा सपोर्ट को तोड़ चुका है। अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक कहाँ तक गिर सकता है, वो मेनली पॉइंट है कि अगर किसी के पास में होल्डिंग है, क्या ये स्टॉक में से निकल जाना चाहिए, पहला पॉइंट। अगर उनको फ्रेश बाइंग करना है, जो रिस्क लेना चाहते हैं, तो वो कौन से जगह पे बाई कर सकते हैं, ठीक है, इसके बारे में हम बात करेंगे फ्रेंड्स। मेरे हिसाब से अगर किसी को यहाँ पे होल्डिंग है किसी का, अगर इस ले, इस लेवल पे कहीं पे बाई करके रखे हुए हैं, पहला पॉइंट है आप स्टॉक को सेल मत कीजिए, क्योंकि स्टॉक में रिवर्सल का बिल्कुल गुंजाइश है, स्टॉक बिल्कुल रिवर्सल आ सकता है। उसका पीछे का रीजन भी मैं बताऊंगा और कौन सा लेवल तक आ सकता है वो भी हम बात करेंगे फ्रेंड्स। अगर स्टॉक रिवर्सल आएगा तो कौन सा लेवल तक आ सकता है, वो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स। मेरा हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है ये स्टॉक में पहला जो रिवर्सल पॉइंट है यहाँ तक स्टॉक जरूर आ सकता है, ठीक है। ये जो लेवल है ये लेवल तक स्टॉक जरूर आ सकता है। अगर यहाँ तक की बात करेंगे, ठीक है, यहाँ पे 193 का जो लेवल है ये 193 का लेवल जरूर अचीव कर सकता है ये स्टॉक। अगर हम यहाँ से देखेंगे कितना परसेंटेज का यहाँ पे जिन लोग अभी लॉस में सेल करना चाहते हैं तो उनको यहाँ से कितना परसेंटेज का बेनिफिट मिल सकता है, यहाँ पे उनको 41% परसेंटेज का बेनिफिट मिल सकता है। अगर आप पैनिक होकर सेल करना चाहते हैं तो आपको बहुत बड़ा लॉस होगा, पहला पॉइंट है। अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं, अगर इस स्टॉक में आप बने रहेंगे तो यहाँ पे आप सेल कर सकते हैं, जो कि 193 का पॉइंट है। अगर आपको बाय करना है फ्रेंड्स, अगर ये स्टॉक में आप बाइंग का अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं तो आपको मैं एक लेवल बताता हूँ, ये लेवल तक आपको जरूर इंतजार करना चाहिए फ्रेंड्स। अगर इसमें आप बाइंग का अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं, मेरे हिसाब से आपको ये लेवल तक इंतजार करना चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से करेक्शन मार्केट में चल रहा है, काफी सारा स्मॉल कैप जो लार्ज कैप स्टॉक भी और मिड कैप स्टॉक भी गिर रहे हैं, तो इस हिसाब से स्मॉल कैप स्टॉक है तो यहाँ पे और थोड़ा सा गिरावट भी हो सकता है। अगर यहाँ पे अगर गिरावट होता है उस टाइम पे आप जीटीटी ऑर्डर लगा के रख सकते हैं ZERODHA में अगर आपका अकाउंट है तो आप जीटीटी ऑर्डर अगर बाइंग में लगा के रखते हैं तो ये लेवल पे आपको जरूर मिल सकता है माल, जो कि 120 का लेवल है, ठीक है। 120 का लेवल से आप बाइंग करके चल सकते हैं। अगर आप 120 का लेवल से बाई करके चलते हैं आपको कितना परसेंटेज का गेन यहाँ पे मिलता है फ्रेंड्स, ठीक है।
अगर यहाँ से आप बाय करते हैं, अगर ये स्टॉक में आप 193 का लेवल तक होल्ड करके रखते हैं तो आपको 61 परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि एक साल में आपका टारगेट अचीव करा सकता है। लेकिन मेन चीज़ है, कोई भी स्टॉक में बाय करते हैं तो एक प्रॉपरली लेवल पे ही आपको बाइंग करना है और उसका टारगेट तक आपको होल्ड करना है। Stock market में करेक्शन तो हमेशा होता रहेगा, लेकिन इंडिया का इकोनॉमी के हिसाब से स्टॉक का नेचर ऊपर जाना है। अगर फंडामेंटल स्टॉक आपने बाई करके रखा हुआ है तो उसका Stock market का नेचर है ऊपर ही जाएगा, ठीक है। तो कंसोलिडेशन में कुछ दिन भले रह सकता है तो लेकिन ये अच्छा सा स्टॉक है। अगर आपको इसमें होल्डिंग बना के रखें तो ये लेवल तक जरूर आपको इंतजार करना चाहिए मेरे हिसाब से। लेकिन अगर फिर भी आपको मन में कुछ भी डाउट है तो यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, ये नंबर पे आप मुझे जरूर कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करने के साथ में फ्रेंड्स लोग के साथ में भी शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और ये स्टॉक को कोई बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है या तो फिर सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। अगर कुछ भी आप स्टेप ले रहे हैं ये स्टॉक में तो आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर पूछ लीजिए, उसी बेस पे आप स्टॉक में अपना डिसीजन ले सकते हैं friends. Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।